Hello and welcome back to my YouTube channel. दोस्तों, जितने भी स्टूडेंट हैं जो CTET Fail है, आप लोगों की नौकरी का सवाल है। आप लोगों को पता है कि पीआरटी वन में आप लोगों की नौकरी पक्की थी, लेकिन आप लोगों के साथ जो है बहुत बड़ा धोखा हुआ है। देखिए यहाँ पे एक, मैं यहाँ पे आप देख सकते हैं नोटिस जो कि अतुल प्रसाद जी के द्वारा ये नोटिस जारी किया गया था, वो मैं यहाँ दिखाने वाली हूँ। और इसमें सीटेट के स्टूडेंट के बारे में जिक्र किया गया है और बहुत बड़ी अपडेट जो है मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। गवर्नमेंट ने आखिर क्या बोला है, अतुल प्रसाद ने आखिर क्या बोला है और आप लोगों के साथ बहुत बड़ा धोखा हुआ है। CTET Fail स्टूडेंट के तो वैसे ही पहले ही धोखा कर लिया गया है कि उनको अपीयरिंग में भी मौका नहीं मिला है। एक तो इसमें भी वो फेल हो गए हैं तो पीआरटी से उनको निकाला गया है, उसके बाद अपीयरिंग के भरोसे थे, इस बार पीआरटी टू में यानी कि BPSC TRE टू में हम लोग को मौका मिलेगा, क्योंकि अपीयरिंग सीटेट वाला जो दिसंबर में एग्जाम होने वाला है उसके तहत हम लोग इसमें फॉर्म भरेंगे, लेकिन अपीयरिंग को इस बार मौका ही नहीं दिया गया है। तो दोनों तरफ से धोखा है। तो पहली चीज़ आखिर सीटेट के स्टूडेंट पे देखिए, यहाँ पे अतुल प्रसाद के सारे जो स्टूडेंट ने क्वेश्चन पूछे हैं उसका जवाब उन्होंने दिया है। तो चलिए हम यहाँ पे देख लेते हैं कि आखिर क्या है। अतुल प्रसाद जो है उनको बहुत बड़ा भारी पड़ा है जो स्टूडेंट थे फेल वाले उनको मौका देने के लिए, ठीक है। इसीलिए उन्होंने इस बार जो है किसी भी स्टूडेंट को मौका नहीं दिया है अपीयरिंग स्टूडेंट को, क्योंकि पिछली बार उनको बहुत भारी पड़ गया था अपीयरिंग स्टूडेंट को मौका देने के लिए। तो पहले हम यहाँ पे क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन क्या है, देखिए देखिए यहाँ पे लिखा गया कुछ प्रश्न। ये प्रश्न वो है जो स्टूडेंट ने उनसे पूछा था, ठीक है। जो स्टूडेंट के मन में था उनको, स्टूडेंट को बहुत सारे सवालों के जवाब चाहिए थे गवर्नमेंट से, वो सवाल है और अतुल प्रसाद ने सवाल का जवाब दिया है। तो देखिए यहाँ पे बताया गया है संभावित कारण, यानी कि ये चीज़ क्यों हुआ है तो उसके कारण उन्होंने दिया है। तो वो चीज़ मैं दोनों चीज़ यहाँ पे आप लोग को दिखाऊंगी, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पे मैं सीटेट के स्टूडेंट के लिए बात कर लेती हूँ, ठीक है, क्योंकि मैं सीटेट के स्टूडेंट के लिए ही यहाँ पे वीडियोज बनाती हूँ। तो सबसे पहले देखिए सीटेट स्टूडेंट के लिए भी है और बीएड के लिए बताया गया है कि बीएड कुछ बीएड अभ्यर्थियों का भी पीआरटी में जो है सफल क्यों घोषित किया गया, ठीक है। आप लोगों को भी पता है कि BPSC TRE वन में बहुत सारे बीएड के स्टूडेंट को भी सफल को भी घोषित कर दिया गया था, ठीक है। तो उसका जवाब क्या है, उसका जवाब देखिए यहाँ पे दिया गया है साफ साफ कि जितने भी स्टूडेंट हैं उनको प्रमाण पत्र जमा नहीं किया गया है तो आरक्षण का लाभ नहीं दिया जाएगा, ठीक है। लेकिन हम बात कर लेते हैं सबसे पहले सीटेट के स्टूडेंट के लिए। अब देखिए मेन क्वेश्चन यहाँ पे है जो सिर्फ और सिर्फ आप लोगों के लिए है, ठीक है, जो कि स्टूडेंट ने, मीडिया वालों ने पूछा था किनसे, बीपीएससी के जो एग्जाम करवा रहे हैं एग्जामिनेशन कंट्रोलर जो है हमारे अतुल प्रसाद जी। यहाँ पे साफ साफ क्वेश्चन बताया गया है कि सीटेट के असफल उम्मीदवार यानी कि सीटेट के जो फेल स्टूडेंट हैं, ठीक है, को पीआरटी में क्यों सफल घोषित किया गया, ठीक है। ये क्वेश्चन यही है कि जो सीटेट के फेल स्टूडेंट हैं उनको पीआरटी यानी कि जो वन से फाइव तक का जो वैकेंसी था सत्तर हज़ार के लगभग में या फिर नवासी हज़ार के लगभग में था शायद, ठीक है, तो उसमें CTET Fail स्टूडेंट को घोषित किया गया, ठीक है। यहाँ पे देखिए साफ साफ तो क्यों घोषित किया गया ये सभी का पूछना था, तो इस पर उन्होंने जवाब दिया है। देखिए अतुल प्रसाद जी का जवाब है यहाँ पे कि सभी परीक्षा फल सशर्त है, ठीक है। सीटेट में शामिल होने वाले उम्मीदवार जो सीटेट में असफल हो गए हैं उन्हें पीआरटी डीवी के दौरान बाहर कर दिया जाएगा, ये उनके जवाब है। डीवी का मतलब हो गया डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, ठीक है। डीवी का मतलब हो गया जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा तो बाहर कर दिया जाएगा, ये उनके जवाब थे। लेकिन अतुल प्रसाद ने ये तो बोल दिया, लेकिन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम पे भी बहुत सारे सीटेट के असफल स्टूडेंट को ज्वाइनिंग लेटर दी गई है, ये चीज़ आप लोग को पता है ऑलरेडी से, ठीक है। बहुत बड़ा भारी जो है उनको चुकाना पड़ा है, क्योंकि देखिए जिन स्टूडेंट का रिजल्ट आ चुका है उनको बाहर करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है, ठीक है। अगर उनका रिजल्ट लिस्ट में नाम है, रोल नंबर है उनका, तो उनका अगर डॉक्यूमेंट भी सारा क्लियर है, ठीक है, तो निकालना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है अगर सीटेट में एक आध नंबर से स्टूडेंट असफल है तो। तो बहुत सारे स्टूडेंट को, बहुत सारे स्टूडेंट ने इंटरव्यू भी दिया है कि हम सीटेट में फेल थे लेकिन हमारा ज्वाइनिंग लेटर हमको मिल गया है और वो ट्रेनिंग भी ले रहे हैं, ठीक है। इसी सब प्रॉब्लम के कारण इस बार स्टूडेंट, अपीयरिंग स्टूडेंट को मौका नहीं दिया गया, यही सब कारण अतुल प्रसाद ने अपने जो है प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी बोला था कि हमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है जब हम अपीयरिंग स्टूडेंट को मौका देते हैं। एक तो उनके लिए रुकना पड़ता है, रिजल्ट वेट वेट करना पड़ता है, क्योंकि जब तक सीटेट का रिजल्ट नहीं आ रहा है या फिर जब तक उनका एग्जाम वगैरह नहीं हो रहा है तब तक हम बीपीएससी का रिजल्ट नहीं दे सकते हैं। एक तो ये परेशानी हो जाती है, ठीक है। दूसरा ये हो जाता है कि बहुत सारे फेल स्टूडेंट का भी रिजल्ट जो है वो घोषित हो जाता है, तो उनको ज्वाइनिंग लेटर देना पड़ जाता है या फिर उनको निकालना पड़ जाता है। तो इससे या, या तो स्टूडेंट का नुकसान है या तो गवर्नमेंट का नुकसान है, ठीक है। अगर फेल स्टूडेंट को नौकरी दे रहे हैं तो गवर्नमेंट का नुकसान ही है ना, और अगर स्टूडेंट को निकाल रहे हैं तो स्टूडेंट को इसमें हर्ट होता है कि हमारा बीपीएससी में सिलेक्शन हो गया था लेकिन मुझे निकाल दिया गया, तो ये चीज़ें हैं। तो यही सारा चीज़ धोखा स्टूडेंट के साथ भी हुआ है और देखिए एक तरीके से सही भी है।
गवर्नमेंट को बहुत ज़्यादा परेशानी हो जाती है, ठीक है। बहुत ज़्यादा जब वो सीटेट के अपीयरिंग स्टूडेंट को मौका देंगे तो फिर उनको बीएड के स्टूडेंट को जो अपीयरिंग में है उनको, यानी कि बाईस से चौबीस सेशन वाले, डीएलएड के स्टूडेंट जो अपीयरिंग में है उनको, सभी को मौका देना पड़ता है, ठीक है। तो सभी को मौका देना पड़ता है, तो इसमें काफ़ी ज़्यादा जो है वो प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है। सभी के रिजल्ट के लिए वेट करना पड़ता है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में भी वेट करना पड़ता है, क्योंकि हम अगर गवर्नमेंट ने जो है मौका दिया है अपेयरिंग को, तो जब तक उनका रिजल्ट नहीं आ जाता, फाइनल उनका डॉक्यूमेंट नहीं आ जाता, तब तक वो कैसे कर सकते हैं कुछ भी, है ना। जब मौका दिए हैं तो उनके लिए रुकना पड़ता है। तो ये चीज़ें हैं, लेकिन आप लोगों को हिम्मत नहीं हारनी है, कम से कम आवाज़ उठाना है अपीयरिंग स्टूडेंट के लिए। अपीयरिंग स्टूडेंट को अभी भी मौका मिलना चाहिए, अभी भी टाइम है, ऐसा नहीं कि टाइम बीत चुका है, अभी पच्चीस तारीख तक बहुत टाइम है, पच्चीस तक टाइम है और कुछ एक्सटेंड भी हो सकता है, फॉर्म भरने का डेट बढ़ भी सकता है, ठीक है। तो बिल्कुल आप लोग को घबराना नहीं है, आप लोग जितने भी स्टूडेंट हैं इस पर आवाज़ उठाते रहिए। देखिए अपीयरिंग के लिए मौका देने के लिए आवाज़ उठाना बिल्कुल भी गलत नहीं है, आप लोग आवाज़ उठाइए, अपीयरिंग स्टूडेंट को मौका मिलना चाहिए। और दूसरी चीज़, एक चीज़ और है कि जितने फेल स्टूडेंट हैं उनको नौकरी मिले, तो इस पे देखिए गवर्नमेंट के हाथ में है, अगर वो एक आध नंबर कम करके आपको नौकरी दे रहे हैं तो हो सकता है, लेकिन काफ़ी भीड़ है, अगर स्टूडेंट नहीं मिलते, कम स्टूडेंट रहते तो आप लोग को मौका मिल सकता था। इतने ज़्यादा स्टूडेंट हैं कि फेल स्टूडेंट को लेना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल पड़ रहा है, ठीक है। तो ज़्यादा उम्मीद है कि अपीयरिंग स्टूडेंट के लिए अगर वो मौका देते हैं तब फॉर्म फिल कर सकते हैं आप लोग, ठीक है। तो वीडियो आप लोगों को कैसा लगा ज़रूर बताइएगा और चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसी ही पल पल खबर आपको मेरे चैनल के माध्यम से मिलती रहेगी।